StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यूके के अंदर एक बड़ा मामला सामने आया है। एक्चुअली आपने देखा होगा भारत के अंदर जितने भी देशों के साथ हमारा डिप्लोमेटिक रिलेशन है उनकी एम्बेसीज भारत में है। न्यू दिल्ली में स्पेशली अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको पता होगा चाइना की पूरी साइड काफ़ी सारी एम्बेसीज आपको देखने को मिलेंगी। यूएस हो गया, चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, सभी देश की लगभग एम्बेसीज देखने को मिलती हैं। उसी प्रकार से यूके के अंदर जो लंदन शहर है वहां पर बहुत से देशों की एम्बेसी है, उसमें एक एम्बेसी है चाइना की। अब क्या था कि चाइना जो अपनी एम्बेसी है उसको शिफ्ट कराना चाहता था, तो लेकिन यहां पर आप देख सकते हो London council rejects new Chinese embassy amid resident safety fears. तो यहां पर बताया जा रहा है कि जहां पर चाइना शिफ्ट कराना चाह रहा था इसको लेकर जो रेसिडेंट्स हैं आसपास के उन्होंने प्रोटेस्ट किया और यहां पर लंदन को एक प्रकार से मना करना पड़ा कि आप अपनी एम्बेसी शिफ्ट नहीं कर सकते। ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास अच्छा मौका है टेंथ ऑफ दिसंबर तक इस अंदर एनरोलमेंट कराने का। जो हमारा पूरा UPSC का Batch है जिसके अंदर जो फाउंडेशन कराया जाता है, प्रिपेयर कराया जाता है, वो आप ले सकते हैं। इसके अंदर मैं आपको बता दूं कि thousand plus hours of live teaching मिलती है, मेंटरशिप मिलता है, हैंड रिटन नोट्स हो गया, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए, सभी कुछ at a very affordable rate. हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और कोड इस्तेमाल करिए अंकित लाइव, ताकि कम से कम दाम पर आप इस कोर्स को अवेल कर सकें। इसके अलावा एनसीईआरटीज जो कि कल से स्टार्ट हो रहा है, अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पर आप इसके अंदर एनरोल करा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको और एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, बताया यह जा रहा है कि चाइना का एक बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियल प्लान था जो कि वो अपनी एम्बेसी शिफ्ट करना चाहता था लंदन में एक जगह से दूसरे जगह पर, मतलब लंदन में ही अपनी एम्बेसी को एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट करना चाहता था। बेसिकली यहां पर आप देख सकते हो इस मैप के अंदर ये जो रेड कलर से घिरा हुआ है पूरा, इसको बोला जाता है रॉयल मिंट कोर्ट। ठीक है, अगेन इसकी भी कहानी काफी ज्यादा अलग है, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि रॉयल मिंट कोर्ट को चाइना ने 2018 में परचेस कर लिया था। तो चाइना अपनी एम्बेसी इसके अंदर स्टैब्लिश करना चाहता है बेसिकली। लेकिन यहां पर ये जो प्लान था चाइना का, इसको लंदन के अथॉरिटीज के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है कि आप ये जो प्लान है, जो आप अपनी एम्बेसी शिफ्ट करना चाहते हो, ये पॉसिबल नहीं है। क्योंकि चाइना का अगर आप प्रेजेंट में एम्बेसी देखोगे तो वो आपको सेंट्रल लंदन में पोर्टलैंड प्लेस में देखने को मिलेगा, लेकिन वो अपना जो एम्बेसी है, जैसा मैंने बताया, ये ईस्ट लंदन की तरफ जो रॉयल मिंट है वहां पर शिफ्ट करना चाहता है। रॉयल मिंट क्या है बेसिकली? रॉयल मिंट आपको पता होगा जहां पर जो सिक्के हैं ना, जो जो कॉइन्स होता है, उसकी मिंटिंग की जाती है। तो पहले वो वहीं पर होता था बेसिकली, और ये डायरेक्टली जो मेजेस्टी है, जो मोनार्की है यूके के अंदर, उनके अंडर में आता है। जैसे कि पहले क्वीन एलिजाबेथ थी, तो ये जो पूरी प्रॉपर्टी थी पहले उनके अंडर में आती थी। लेकिन जैसा मैंने बताया कि यहाँ पर 2018 में चाइना ने इस प्रॉपर्टी को खरीद लिया था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो आसपास के रेसिडेंट्स हैं जो रहते हैं इसके अंदर, उन्होंने इसको लेकर ऑब्जेक्ट किया और ये कहा कि चाइना की एम्बेसी यहां पर शिफ्ट नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाएगी। अब क्वेश्चन ये है कि ये रॉयल मिंट कोर्ट है क्या? ये जो मैंने आपको तस्वीर दिखाई, रॉयल मिंट कोर्ट, जैसा मैंने बताया कि यहां पर कॉइन्स की मिंटिंग की जाती थी फ्रॉम 1809 से लेकर 1967 के बीच में, और ये जो पूरा एरिया है वो लगभग 5.4 एकड़ प्लॉट के बीच में आपको देखने को मिलेगा, और ये टावर ऑफ लंदन के अपोजिट में है। ये अगेन आप देख सकते हो काफी फेमस प्लेस है, फोर्ट है बेसिकली, अगेन डायरेक्टली मोनार्की के अंडर में आता है। ये टावर ऑफ लंदन है बेसिकली, और इसके अपोजिट में इस साइड, अगेन मैं आपको थोड़ा सा इधर दिखाने की कोशिश करता हूं, ये जो आप देख रहे हो ना, इसके जस्ट अपोजिट में इस साइड देखिए, इधर आपको जो टावर ऑफ लंदन है वो देखने को मिलेगा। और राइट साइड में ये जो आप देख रहे हो ना, ये नदी है थेम्स नदी, आपको पता ही होगा, ये थेम्स नदी यहां से बह रही है। तो काफी इंपॉर्टेंट प्लेस है, वहीं पर लंदन आई और कई सारी चीजें देखने को मिलती हैं। तो बेसिकली क्या था कि 1809 के पहले फोर्टीन सेंचुरी में आपको याद होगा कि ब्लैक डेथ प्लेग आया था जो, तो उसमें उसमें जो डेड बॉडीज थी उनको दफनाया जाता था इस पर्टिकुलर जगह पर। आगे चलकर रॉयल नेवी उसका इस्तेमाल करने लगी, और जैसा मैंने बताया फिर आगे चलकर 1809 से लेकर रॉयल मिंट के अंदर ये आता था। लेकिन क्या हुआ कि यहां पर 30 साल पहले, मतलब 1967 के आसपास, जो मोनार्की है उन्होंने यहां पर डिसाइड किया कि ये जो जगह है, ये जो आ, मिंट वाली जगह है, रॉयल मिंट स्टेट, यहां पर जो वर्कर्स हैं जैसे पुलिस ऑफिसर्स हो गए, नर्सेज हो गए, उन सब के लिए अपार्टमेंट बनाए जाएंगे, ठीक है। और उसके लिए लगभग 126 इयर्स का लीज पर दे दिया गया था, मतलब लोगों को अपार्टमेंट वगैरह बनाकर दे दिए गए थे। फिर 2010 में यहां पर ये जो पूरी प्रॉपर्टी है, इस जो ये जो रॉयल मिंट ईस्ट स्टेट है, इसको एक डेवलपर को बेच दिया गया। और फाइनली डेवलपर ने क्या किया, चाइना को ये जो पूरा एरिया है वो बेच दिया लगभग 311 मिलियन डॉलर में। ये सब कुछ हुआ था 2018 में। और चाइना ने ये जगह क्यों खरीदी थी? चाइना का प्लान यही था कि वो जो अपनी एम्बेसी है उसको यहां पर शिफ्ट कर लेगा। और इसके अलावा यहां पर बताया जाता है कि और भी कई सारे प्लान थे चाइना के, जैसे कि बताया गया कि इस पर्टिकुलर कंपाउंड में, इस स्टेट के अंदर यहां पर कई सारे पुराने बिल्डिंग्स हैं उसको तोड़ देगा, कुछ ऐसे बिल्डिंग्स हैं जिसको रीस्टोर कराने की कोशिश करेगा, और साथ ही साथ इसकी वजह से कई सारे जॉब जनरेट होंगे उस एरिया के अंदर, फर्दर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। और इसके अलावा जो टावर ऑफ लंदन मैंने आपको बताया, इसकी भी देखभाल, मतलब इसको भी बचाने का काम जो है वो यहाँ पर किया जाएगा इस पूरे प्लान के तहत।
और अगर यहां पर चाइना अपनी एम्बेसी स्टैब्लिश कर लेता इस प्रॉपर्टी में तो ये यूके के अंदर सबसे बड़ी एम्बेसी कहलाती, आप समझ सकते हैं। तो अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार चाइना चाहता था कि यहां पर शिफ्ट किया जाए और लगभग चीजें तय हो गई थी कि जो एम्बेसी है वो शिफ्ट कर लिया जाएगा, लेकिन जो रेसिडेंट्स हैं जो वहां पर रह रहे हैं, जो मैंने आपको बताया ना कि यहां पर पुलिस ऑफिसर्स, नर्सेस, कई लोगों को अपार्टमेंट दिया गया, घर बनाकर दिए गए, उन्होंने यहां पर ऑब्जेक्ट करना स्टार्ट कर दिया और आसपास के भी जो लोग हैं उन्होंने ऑब्जेक्ट किया। उन्होंने बेसिकली यहां पर जो वहां की काउंसिल है जो इसका पूरा देखभाल करती है लंदन के अंदर, टावर हैमलेट्स बोरो काउंसिल, उनको यहां पर लगभग 51 लेटर्स रिसीव हुए थे वहां के रेसिडेंट्स से। और जो रेसिडेंट्स का कहना था कि चाइना अगर अपनी एम्बेसी यहां पर शिफ्ट करता है तो हमें डाउट है कि बहुत सारे यहां पर जो रूल्स रेगुलेशन है उसको फॉलो नहीं किए जाएंगे, क्योंकि वहां पर बहुत से रूल्स रेगुलेशन है, जैसे कि आप घरों के बाहर फ्लैग नहीं लगा सकते, जो जो लैंडलॉर्ड है वो आपके यहां पर प्रॉपर्टी में आ सकता है, इस तरह की कई ऐसी चीजें हैं जो शायद चाइना इसको फॉलो नहीं कर पाता। लेकिन इससे भी ज्यादा जो मेजर कंसर्न था वो ये था कि एक प्रकार से ये टेररिस्ट का टारगेट भी बन सकता था, क्योंकि आपको पता है जो चाइना है उसको लेकर बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं पूरे दुनिया में। तो हो सकता था कि कल के डेट में यहाँ पर जो बॉम्ब ब्लास्ट है, मतलब I am just assuming, मैं जस्ट ये कह रहा हूं कि रेसिडेंट्स के द्वारा ये चीज कंप्लेन की गई थी, उनका कंसर्न था कि कल के डेट में अगर कोई ब्लास्ट वगैरह होता है चाइनीज एम्बेसी वगैरह के ऊपर तो अल्टीमेटली वो जो रेसिडेंट्स हैं वहां पे आसपास उनके ऊपर इंपैक्ट आएगा। और साथ ही साथ आप देखते होंगे कि चाइना के खिलाफ लगातार प्रोटेस्ट होते रहते हैं, तो हो सकता है कि चाइनीज एम्बेसी के बाहर बहुत सारे लोग आ जाएं कल के डेट में किसी मुद्दे को लेकर। जैसे अभी आपने देखा होगा कि जीरो कोविड स्ट्रैटेजी को लेकर पूरे चाइना के अंदर बहुत सारे प्रोटेस्ट चल रहे हैं और इसी को देखते हुए जो अलग अलग देशों में चाइना की एम्बेसी है वहां पर भी कुछ प्रोटेस्ट हो सकते हैं। तो ये जो प्रोटेस्ट है इसकी वजह से लोग बड़ी मात्रा में वहां पर जमा होंगे और ये शायद वहां के रहने वाले लोगों को पसंद नहीं आएगा। और यही मेन कंसर्न था जिसकी वजह से उन्होंने कंप्लेन किया था कि हम नहीं चाहते कि यहां पर एम्बेसी को ओपन किया जाए। तो अब इन सारी चीजों को कंसर्न में लेते हुए वहां के जो काउंसिल हैं जो इसका देखभाल करती हैं, जिनके द्वारा परमिशन दिया जाता है, उनके बीच में काफी सारी मीटिंग्स हुई थी और काफी हीटेड आर्ग्यूमेंट्स हुए थे कि क्या चाइना को ये अलाउ करना चाहिए कि नहीं। लेकिन फाइनली उन्होंने रिफ्यूज कर दिया है कि चाइना को अपनी एम्बेसी यहां पर शिफ्ट नहीं करने दिया जा सकता। और जो रीजंस बताए गए हैं वो यही है कि यहां पर अक्सर जो है बहुत सारे प्रोटेस्ट देखने को मिल सकते हैं फ्यूचर में चाइना के खिलाफ, और इसकी वजह से वहां पर जो लोग हैं उनको बहुत सारी परेशानी होंगी और सिक्योरिटी का मामला है, प्राइवेसी का मामला है, और चाइना के ऊपर तो बहुत सारा शक है कि वो इस तरह की एक्टिविटीज़ करता रहता है। और इन सारी चीज़ों को देखते हुए फाइनली यहाँ पर ये मना कर दिया गया है। वैसे मैं आपको बता दूं, आप देख रहे होंगे चाइना और यूके के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत खराब हुए हैं। इनफैक्ट अभी आपने देखा होगा कि ऋषि सुनक ने अपनी जो पहली फॉरेन पॉलिसी है उसको जारी किया था और उसके अंदर कहा था कि जो गोल्डन एरा है यूके और चाइना के रिलेशनशिप का वो खत्म हो चुका है, ये उन्होंने साफ तौर पर कहा। और इसके अलावा यहां पर कुछ न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स बनाए जाने थे यूके के अंदर, जिसमें जो हिस्सेदारी है वो चाइना की भी थी, लेकिन यूके ने चाइना की वो हिस्सेदारी खत्म कर दी है। चाइना को कहा है कि नहीं, आप इसके अंदर जो है पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। इसका नाम था साइज वेल न्यूक्लियर प्लांट, ये ईस्ट कोस्ट में देखने को मिलता है, लेकिन चाइना ने ये चीज़ खत्म कर दिया। इनफैक्ट पिछले साल भी जो है यहाँ पर जो लंदन के अंदर ये जो रॉयल मिंट कोर्ट मैंने आपको बताया, वहां पर जो स्ट्रीट्स हैं, जो जो सड़कें हैं, उनका नाम Tiananmen Square, Uyghur Court, Hong Kong Road, ये नाम पर रखने की कोशिश कर रही थी। बेसिकली यहाँ पर प्रोटेस्ट दर्ज कर रहा था लंदन यूके जो है कि जिस तरह से माइनॉरिटी ग्रुप्स का जो है शोषण किया जा रहा है चाइना के द्वारा, वो सही नहीं है, उसको रोकना चाहिए। तो ये सब कुछ हमें देखने को मिल रहा है एंड आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से ये जो पूरा खबर था वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ब्रिटेन के बारे में ही आपको पता है कि भारत में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक बैटल देखने को मिला था 1612 में और इसका नाम था बैटल ऑफ स्वाली। तो बैटल ऑफ स्वाली ब्रिटेन के द्वारा, ब्रिटिश फोर्सेस के द्वारा लड़ा गया था, किस देश के खिलाफ आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, और बहुत ज़्यादा डिस्काउंट अगर आपको चाहिए तो हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और इस कोड का इस्तेमाल करिए ताकि इस कोर्स के अंदर आप एनरोल करा सकें, जो कि लास्ट डेट है टेंथ ऑफ दिसंबर एनरोल कराने का। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।